हे व्हाट्सअप गाइज, बहुत बहुत करता हूँ स्वागत आपको अपने चैनल educational Point के ऊपर में आने के लिए एंड educationalrkpoint पर आने के लिए। और यहाँ लाइव क्लास लगातार चल रही है फ्रेंड्स, अगर आप लोग लाइव क्लास ज्वाइन नहीं करते हो तो बहुत ही बड़ा मिस्टेक कर रहे हो। और देखो, आज मैं आप लोगों के सामने बताने वाला हूँ आपको भारतीय संविधान के बारे में अत्यधिक महत्वपूर्ण प्रश्नों पर आधारित संविधान। और इसमें जितने भी संविधान जितने भी क्वेश्चन होंगे मैं आप लोगों को फ्रेंड्स फटाफट फटाफट क्लियर करवा दूंगा। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है educationalrkpoint को सब्सक्राइब कर लो। आपको यहाँ बिहार बीएड, ssc, बैंक जो भी चीज़ होगी, जो भी इंपॉर्टेंट, वो आपको पीडीएफ दोस्त sir, Preeti ma'am and Roshan sir की तरह आपको जो भी होगी मिल जाएगी। और पता ही आपको बिहार बीएड चाहते हो ग्रुप ज्वाइन करना तो ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। ओनली सिर्फ ऑफर चल रही है, सिर्फ बीस रुपया आपको बस पेड करनी है। स्क्रीन शॉट और ओनली फर्स्ट टाइम पेमेंट करनी है, स्क्रीन शॉट सेंड करनी है और सभी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके आप वहाँ से दे सकते हो। फिलहाल तो शुरू करते हैं यहाँ पर भारतीय संविधान के बारे में अत्यधिक महत्वपूर्ण प्रश्नों पर आधारित संविधान के बारे में। तो फ्रेंड्स आते हैं, देखिए इसमें क्या है फ्रेंड्स, आप बता दूं कि भारतीय संविधान में ढेर सारे अनुच्छेद है, ढेर सारे वहाँ पर बहुत सारी चीज़ है, लेकिन जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो सबसे अधिक एग्जाम पूछी जाती है, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, वो सबसे अधिक जो इंपॉर्टेंट है वही वही मैं बताने वाला हूँ। और बाकी सब अनुच्छेद मैं नहीं बताने वाला हूँ। कुल मिलाकर तीन सौ छियानवे प्लस प्लस अनुच्छेद है, लेकिन सब आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट है वही मैं इस वीडियो में बताऊंगा। आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्या है कि सबसे पहला संविधान जो होता है वो बोलते हैं उसको फर्स्ट संविधान संशोधन, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। क्या होता है फ्रेंड्स, आपको कभी-कभी संशोधन कब हुआ था वो भी पूछ लिया जाता है, तो इस बात का ख्याल रखना आप लोग। उन्नीस सौ इक्यावन में पहला संविधान संशोधन हुआ था। इसके द्वारा भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बताओ पहला संविधान संशोधन में क्या जोड़ा गया था, या फिर पहला संविधान संशोधन कब हुआ था, कहाँ, ऐसा पूछ देगा आपको। तो आप याद कर लो फ्रेंड्स कि पहला जो हुआ था संविधान संशोधन वो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था और इसके द्वारा भारतीय संविधान को नौवीं अनुसूची में जोड़ा गया था। सातवां संविधान अनुसंधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था और इसके द्वारा राज्यों का पुनर्गठन करके चौदह राज्य और छः केंद्र शासित प्रदेश को उस समय आपको बना दी गई थी। तो याद करना आपको, एकमा फर्स्ट इंपॉर्टेंट है, सातवां इंपॉर्टेंट है। उसके बाद फ्रेंड्स आते हैं यहाँ पर दसवां संविधान संशोधन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप तो चाहते हो देखना तो देख लो। दसवां संविधान संशोधन के तहत में पुर्तगालियों को हटाकर दादर एवं नगर हवेली को भारतीय संघ में शामिल किया गया था। उसके बाद दोस्तों बारहवां संविधान बारहवां संविधान संशोधन में इसके द्वारा गोवा, दमन और दीव का भारतीय संघ में विलय किया गया था। ये सभी पर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है फ्रेंड्स, जो इंपॉर्टेंट है वही बताऊंगा। फिलहाल आप लोग सब के सब देखते जाओ, आप लोग को मतलब क्लियरेंस के लिए बस आप लोग दिमाग में रखते जाओ इसको। चौदहवां क्यों हुआ था? चौदहवां संविधान संशोधन में आपको ये सब इसमें डेट मेंशन मत रखना, डेट नहीं पूछता है इसमें आपको फ्रेंड्स, ठीक है। इसमें बस सब पूछता है कि चौदहवां संशोधन में क्या हुआ था। तो इसके द्वारा पांडिचेरी को केंद्र शासित प्रदेशों के रूप में भारत में विलय किया गया था। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो है कि अठारहवां संविधान संशोधन में इसके द्वारा पंजाब राज्य का पुनर्गठन करके पंजाब हरियाणा राज्य को बदल दिया गया था और केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था। अब देखो फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है दोस्तों, मैं जो बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट वो वो आपको ध्यान में जरूर रखनी है, ठीक है। बाकी सब रखो या ना रखो, जो इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ बस वही ध्यान दिमाग में आपको रखनी है।
तो आता हूँ इक्कीसवां में। फ्रेंड्स इक्कीसवां संविधान संशोधन में इसके द्वारा आठवीं अनुसूची में सिंधी भाषा को शामिल किया गया था। ये इंपॉर्टेंट है और ये भी इंपॉर्टेंट है, डेट भी था, आप इसको द्वारा इसको रखना। फिर फ्रेंड्स ये भी इंपॉर्टेंट है कि चौबीसवां संविधान संशोधन में इसके द्वारा संसद के मौलिक अधिकारों सहित संविधान के किसी भी भाग में संशोधन करने का अधिकार दे दिया गया। दोस्तों आते हैं पैंतालीसवां में। फोर्टी फाइव में क्या इंपॉर्टेंट है सुन लो। फोर्टी फाइव में इसके द्वारा सिक्किम को भारतीय संघ में सह राज्य का दर्जा मिला। फ्रेंड्स अब आते हैं इंपॉर्टेंट, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, छत्तीसवां पढ़ लो आप लोग। छत्तीसवां में सिक्किम को भारतीय संघ में बाईसवें राज्य का रूप में सम्मिलित किया गया। दोस्तों अब आते हैं मेन संशोधन, ठीक है, ये चीज़ वही है, ये उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको मैं लेके चलता हूँ कट के। यहाँ से फ्रेंड्स, यहाँ से सबसे अधिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं बयालीसवां में से, ठीक है, सुन लीजिए आप। इसमें पूछ देगा आपको कि बताओ भारत के संविधान में ऐसा कौन सा संशोधन है जिसे हम लोग लघु संविधान के नाम से ही पुकारते हैं, तो उसका आंसर यही होगा दोस्तों। फिर पूछेगा आपको कि कितनावा संविधान संशोधन में आपको बहुत ही बड़ी चीज बदलाव हुई थी, तो वो आपको बयालीसवां में हुई थी। फिर पूछ देगा बयालीसवां संशोधन कब हुआ था, तो इससे ढेर सारे क्वेश्चन दोस्तों पूछते हैं। ये आपको मोस्ट फेमस क्वेश्चन आपको दिमाग में रख लेनी है। उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है, नाइन नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में आप लोग को हुई थी बयालीसवां संविधान संशोधन। तो ये आप फ्रेंड्स आप लोग दिमाग में रख लो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसी को हम लघु संविधान कहते हैं। और ये दोस्तों स्व ये पूछ देगा आपको किस समिति के तहत हुआ था, तो स्वर्ण सिंह समिति के आयोग की सिफारिश पर ये वाली जो दोस्तों आया था, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें फ्रेंड्स बयालीसवां में सुन लो आप क्या क्या जोड़ा गया था, आप लोग यहाँ ध्यान रख लो दोस्तों। बयालीसवां संशोधन में सबसे पहले संविधान की प्रस्तावना पथ निरपेक्ष समाजवादी और अखंडता शब्द का प्रयोग किया गया। उसका दोस्तों बयालीसवां में ही मौलिक कर्तव्य को संविधान में शामिल किया गया। याद रख लो आप लोग दोस्तों, याद कर लो इसको। बयालीसवां में ही संविधान संशोधन में ही सबसे पहले संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष एवं समाजवादी शब्द जोड़ा गया। उसी के संविधान संशोधन में आपको मौलिक कर्तव्य भी जोड़ा गया और उसी में दोस्तों शिक्षा, वन, वन्यजीव राज्य सूची भी शामिल किया गया, यहाँ तक कि समवर्ती सूची भी शामिल किया गया। उसके बाद दोस्तों इसी में लोकसभा और विधानसभा के कार्यकाल को बढ़ाकर पाँच से छः वर्ष कर दिया गया। उसके बाद दोस्तों इसी में राष्ट्रपति को मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार कार्य करने के लिए बाध्य किया गया। उसके बाद तो इसी के तहत में संसद द्वारा किए गए संविधान संशोधन को न्यायालय में चुनौती देने से वर्जित किया कर दिया गया। तो ये सभी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। उसके बाद दोस्तों एक आती है चौबीसवां संशोधन, ये भी एग्जाम में पूछती है बहुत ज़्यादा, ठीक है। बयालीस के बाद यही मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपको चालीसवां। इस संविधान संशोधन में दोस्तों उन्नीस सौ अठहत्तर में से लाया गया था और इसमें संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों से हटाकर कानूनी अधिकार बना दिया गया था। ये मोस्ट फेमस है फ्रेंड्स। लोकसभा और विधानसभा का कार्यकाल पुनः घटाकर पांच वर्ष कर दिया गया था। ये पूछ देगा आपको क्वेश्चन कि बताओ किस संविधान संशोधन के तहत में लोकसभा और विधानसभा कार्यकाल पांच वर्ष कर दिया गया, तो आपको याद रखना है चालीसवां संशोधन में ये कब हुआ था, उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था। उसके दोस्तों इसी के संविधान संशोधन में राष्ट्रपति आपातकालीन का घोषणा भी की गई थी और इसी में राष्ट्रपति को यह अधिकार दिया गया कि वह मंत्रिमंडल की सलाह के एक बार पुनर्विचार कर ले।
ठीक है फ्रेंड्स। उसका दोस्तों ये छियालीसवां और इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इंपॉर्टेंट मैं इसको लेके चलता हूँ कट के। हाँ फ्रेंड्स, ये आपको याद कर लेनी है बावना में, बावना संविधान संशोधन के तहत में इसके बाद संविधान सभा में दसवीं अनुसूची को जोड़कर दल बदल को रोकने के लिए कानून बनाया गया था फ्रेंड्स। तो पूछ लेगा आपको कि दल बदल कानून किस संविधान संशोधन में आया था, तो आपको याद करना है बावना में, ठीक है, फिफ्टी टू वाला में आया था। फिर फ्रेंड्स छप्पन में क्या हुआ था, छप्पन में इसके द्वारा गोवा को राज्य के श्रेणी में रखा गया। फिर फ्रेंड्स आते हैं इकसठवां में क्या हुआ फ्रेंड्स, तो इकसठवां के अंदर में संविधान के अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के में संशोधन किया गया, तो ये और उसमें आपको मताधिकार के उम्मीद तो 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था। पूछ देगा आपको किस संविधान संशोधन के तहत में मतदाता का उम्र 21 वर्ष से घटाकर आपको 18 वर्ष कर दिया गया था, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है इकसठवां में। फिर दोस्तों आते हैं इकहत्तरवां में क्या हुआ था, इकहत्तरवां में नेपाली भाषा, मणिपुरी भाषा, कोंकणी भाषा अनुसूची में शामिल किया गया था। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए फ्रेंड्स। दोस्तों अब मैं आता हूं यहाँ पर तिहत्तरवां में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है तिहत्तरवां, ठीक है। इसके तहत में पंचायती राज की स्थापना की गई थी आपको तिहत्तरवां संविधान संशोधन में, ग्यारहवीं सूची में जोड़ा गया था पंचायती राज का। चौहत्तर में क्या हुआ था, चौहत्तर में बारहवीं अनुसूची में इसे जोड़ दिया गया था, तो यह संवैधानिक संरक्षण प्रदान किया। आप पूछ रहे दोस्तों कितने संविधान संशोधन में, कितने में संविधान संशोधन के तहत में आपको संवैधानिक संरक्षण प्रदान किया गया था, तो आप याद करना चौहत्तरवां में, ठीक है। उसका दोस्तों यहाँ पर फिर इंपॉर्टेंट आती है छियासीवां वाला, ठीक है, छियासीवां। इसके द्वारा प्राथमिक शिक्षा को मौलिक अधिकार की श्रेणी में लाया गया था, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये पढ़ लेना है। उसके बाद दोस्तों उसका दोस्तों ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है। आ, लास्ट में दोस्तों आते हैं मैं इंपॉर्टेंट के बात में, तो इंपॉर्टेंट ये है कि एक सौ आठवां संविधान संशोधन में महिलाओं के लिए लोकसभा व विधानसभा में तैंतीस परसेंट आरक्षण मिल गया था, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। दोस्तों अब आते हैं मेन मेन इंपॉर्टेंट, ये इसका दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है एक सौ पंद्रह वाला। एक सौ पंद्रह संशोधन में क्या हुआ था, जीएसटी वस्तु एवं सेवा कर लाई गई थी एक सौ पंद्रहवां संविधान संशोधन में। फिर फ्रेंड्स ये भी इंपॉर्टेंट है चौदहवां वाला, चौदह संशोधन क्या हुआ था, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को आयु बासठ वर्ष से घटाकर पैंसठ वर्ष कर दी गई थी, ठीक है। और ये भी इंपॉर्टेंट है कि एक सौ नौ वाला में क्या हुआ था, पंचायती राज महिला में आरक्षण तैंतीस से पचास परसेंट कर दी गई। फ्रेंड्स अब आते हैं अनुच्छेद के बारे में, ये अनुच्छेद काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको याद करना पड़ेगा, चाहे हंस के चाहे रो के, ठीक है, ये एग्जाम में दे देती है। दोस्तों जो इंपॉर्टेंट है मैं आप लोग को बताते चलूंगा, वही वही पर तो पढ़ लेना, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी रहेगी। दोस्तों अनुच्छेद वन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद वन में क्या हुई थी, या घोषणा करता अनुच्छेद वन कि भारत राज्यों का संघ है। दोस्तों आप क्वेश्चन ऐसे पूछेंगे कि बताइए किस अनुच्छेद में यह बता मतलब घोषित किया गया है कि भारत राज्यों का संघ है, तो आपको बोलना पड़ेगा अनुच्छेद एक में। फिर दोस्तों अनुच्छेद तीन इंपॉर्टेंट है, अनुच्छेद दो इंपॉर्टेंट नहीं है। अनुच्छेद तीन में क्या पूछता है यहाँ पर फ्रेंड्स, देखिए क्या हो गया यहाँ पर, शायद किसी का कॉल आ गया, मैं एक मिनट देख लेता हूँ फ्रेंड्स, एक मिनट।
तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है अनुच्छेद तीन वाला, कह देगा आपको संसद विधि द्वारा नए राज्य बना सकती है, पहले मौजूद राज्यों के क्षेत्र सीमाओं में बदलाव कर सकती है। पूछ देगा आपको कि किस अनुच्छेद के तहत में आपको संसद नए राज्य की निर्माण कर सकती है या बदलाव कर सकती है, याद रखना अनुच्छेद तीन के तहत में। फिर पूछ देगा दोस्तों अनुच्छेद कितने से कितने तक में नागरिकता का प्रावधान है, तो याद कर लो अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक में नागरिकता का प्रावधान है, ठीक है। फिर पूछ देगा दोस्तों अनुच्छेद कितने से कितने तक मौलिक अधिकार का प्रावधान है, तो बारह से लेकर पैंतीस तक, और छत्तीस लेकर इक्यावन तक क्या है, तो राज्य के नीति निषेध तत्व अंदर में आते हैं। और अनुच्छेद इक्यावन के क में क्या आता है फ्रेंड्स, तो मौलिक कर्तव्य आते हैं। ये सभी मोस्ट फेमस थे दोस्तों। अब आते हैं, ये सब रट लेना है आपको। फिर फ्रेंड्स आते हैं इंपॉर्टेंट में, फिर अनुच्छेद बावन से लेकर तिहत्तर में क्या है, भारत के राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति का संगठन है। अनुच्छेद चौहत्तर से लेकर पचहत्तर में क्या है कि मंत्रिपरिषद की व्यवस्था और उसे कर्तव्य। दोस्तों इस तरह का पीडीएफ मैं आपको ग्रुप में आपको दे दूंगा, चिंता मत कीजिए आप लोग। दोस्तों अनुच्छेद और उसका दोस्तों मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर भी दे दूंगा, टेलीग्राम चैनल पर जाओगे तो वहां भी मिल जाएगा। मैं फॉलो फॉलो कर लेना, टेलीग्राम चैनल पर जाना और जाके वहां पर सर्च कर लेना, ठीक है, और जाकर वहां पर सर्च कर लेना, जाके वहां से मिल जाएगी आपके। अनुच्छेद सेवेंटी नाइन में आते हैं, क्या है तो संसद का गठन है। अस्सी में क्या है तो अस्सी में आपको राज्यसभा का गठन है। इक्यासी में क्या है, लोकसभा का गठन है। फिर फ्रेंड्स ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अनुच्छेद एक सौ तीस में क्या है तो आपको राष्ट्रपति का अध्यादेश जारी करने का अधिकार मिलता है। एक सौ चौबीस में क्या है फ्रेंड्स, तो सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना, ये मोस्ट फेमस है। अनुच्छेद एक सौ तिरपन से एक सौ बासठ में क्या है तो राज्यपाल की नियुक्ति का अधिकार उसे मिला हुआ है। फिर अनुच्छेद एक सौ तीस से चौसठ में क्या है, राज्य के मंत्री परिषद मुख्यमंत्री को दिया गया है फ्रेंड्स। उसके बाद दोस्तों यहाँ से ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बस ये इंपॉर्टेंट अनुच्छेद 243 में क्या है कि पंचायती राज नगर पालिका गठन हुआ है। फिर फ्रेंड्स यहाँ आइए, यहाँ ये वाली इंपॉर्टेंट है, ये दोनों। अनुच्छेद चौवन में क्या है, अनुच्छेद चौवन में फ्रेंड्स भारत तथा राज्य के विसंचित निधियां है और इसमें आकस्मिक निधियां है दोस्तों। फिर ये इंपॉर्टेंट है आपको ये वाला और ये वाला। अनुच्छेद 280 में क्या है, वित्त आयोग का गठन है, और 312 में क्या है, अखिल भारतीय सेवाएं हैं। इसको नोट लेना फ्रेंड्स आप लोग, ठीक है। उसका दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर और निकल के आती है, सुन लीजिए। अनुच्छेद 331 वाला पूछ देता है कि आंग्ल भारतीय समुदाय किस अनुच्छेद में आती है, तो अनुच्छेद तीन सौ इकतीस में आती है। फिर दोस्तों लोकसभा में अनुसूचित जाति कहाँ आती है, तो अनुच्छेद 330 में आती है। भारत का निर्वाचन आयोग किस में आता है, 324 में आता है। उसके बाद दोस्तों ये सब इंपॉर्टेंट, बाकी सब नहीं आती है, ठीक है दोस्तों। अब आते हैं भारतीय संविधान के कुछ अनुच्छेद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो सुन लीजिए। भारतीय संविधान में कुल कितने अनुच्छेद है दोस्तों, चार सौ चौवालीस। अब तक दोस्तों चार सौ चौवालीस अनुच्छेद हो चुके हैं भारतीय संविधान में। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में यह लिखा गया है कि भारत का संघ है, तो यह अनुच्छेद एक में आता है। फ्रेंड्स इस तरह के कुल मिलाकर मैं पचास से साठ क्वेश्चन मैं दे दिया हूँ, जो कि जो मैं, मैं आपको ऊपर पढ़ाया हूँ बिल्कुल उसी का ये ऑब्जेक्टिव फॉर्म है, ठीक है। मैं हो सकता है दोस्तों इस संडे को आपको जो टेस्ट लूंगा इसमें से आपको दे दूंगा, चिंता मत कीजिए। और ये सभी के सभी दोस्तों पढ़ लीजिए, पचास क्वेश्चन होंगे इसमें, ये सब आपको जो है ऑब्जेक्टिव टाइप में तो फटाफट लेना, इसी में से कोई भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में आ सकती है फ्रेंड्स।
ठीक है, पचास से साठ क्वेश्चन है, फटाफट से पढ़ लेना। और बस आज की वीडियो से इतना ही चाहता हूँ मैं, विदा चाहता हूँ लेना। अगर आपने अभी तक ग्रुप में ज्वाइन नहीं हुआ तो ग्रुप में ज्वाइन हो जाना, नीचे दिया हुआ जैसे बॉक्स में नंबर दिया हुआ है फ्रेंड्स। उसका दोस्तों अगर आपने सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कर लो ताकि मैं आपको हर वीडियो की मैं प्रोवाइड करवाता रहूँगा। दोस्तों इस इस वीडियो का पीडीएफ मैं आपको ग्रुप में तो दे ही दूंगा, व्हाट्सएप ग्रुप में, साथ साथ मैं टेलीग्राम पर भी दे डाल दूंगा। जाके टेलीग्राम पर सर्च, जैसे मान दोस्तों ये टेलीग्राम यहाँ पर खोल लेना फ्रेंड्स। अगर आपको न्यू हो तो बता दूँ, तो ये टेलीग्राम खोल लेना फ्रेंड्स। उसके बाद दोस्तों ये सर्च बॉक्स पर जाना और यहाँ सर्च करना educational Point, ठीक है। educational Point जो मेरा चैनल का जो है educational rkpoint वन डालना पॉइंट, ठीक है। और यही मेरे दोस्तों मेरा यहाँ पर ये है चैनल educational Point के बाद इसी पर आपको मैं पीडीएफ यहाँ पर डाल दूंगा। अगर आपको मान लीजिए आपको दो तीन महीना बाद देखना है कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स। आप यहाँ जाओ, ये देखो सर्च बॉक्स पर यहाँ क्लिक करो, ठीक है, मैं दिखा देता हूँ। यहाँ क्लिक करो और यहाँ सर्च करना संविधान, संविधान, ठीक है। अब लिखना बिहार, बस दोस्तों निकल कर जो आएगी सो मेरा ही होगा फ्रेंड्स। तो बस आज के वीडियो में इतना ही चाहता हूँ विदा, गुड बाय, जय हिंद जय भारत। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद।